Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूँ पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक और नई रीडिंग और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हैं या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं, उनका लोगों से आपके बारे में या आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है उसमें जिस भी तरह के हालात इस वक्त में चल रहे हैं उसके बारे में क्या बात करना है, क्या कहना है, ये चीज़ें आज हम टैरो के माध्यम से देखने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, बस गाइज यहाँ पर आपको ये ज़रूर ध्यान रखना होगा कि आप दोनों के बारे में या आप लोगों के रिश्ते के बारे में लोगों को, उनके दोस्तों को, उनकी फैमिली को पता हो तभी आप ये रीडिंग देखिएगा, अदरवाइज़ आपके लिए इस रीडिंग का देखने का कोई मतलब नहीं रह जाता है। ठीक है, मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन रीडिंग देख सकता है, ऑल साइन बेस्ड रीडिंग होगी, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं होगा, लड़का लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, तो हर एक बात हर किसी से रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है, इस चीज़ का भी आपको रखना है ख्याल। ठीक है गाइज, अगर चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह से लगातार रीडिंग मिलती रहेंगी। और अगर आप मेरे साथ पहले से ही जुड़े हुए हैं तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं कि इस पर्सन का अब लोगों से, अपने दोस्तों से या अपनी फैमिली मेम्बर्स से आपके बारे में या इस रिश्ते के बारे में क्या कहना है। ठीक है, गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए क्या कहना है व्यूअर्स के पर्सन का। Universe, thunder board, bottom of the deck यहाँ पर आया है द माइजर। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए व्यूअर्स के पर्सन का आप क्या कहना है लोगों से। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए इनके विषय में, इस रिश्ते के विषय में। Trust, bottom of the deck यहाँ पर है कंपैरिजन। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन का आप क्या कहना है। Integration, bottom of the deck यहाँ पर है इनर वॉइस। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए व्यूअर्स के पर्सन का क्या कहना है इनके विषय में, इस रिश्ते के विषय में। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए अब क्या कहना है इनका लोगों से, अपने आसपास के। यूनिवर्स गाइड कीजिए। तो यहाँ पर आया है the source, bottom of the deck है cleansing to the past. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए व्यूअर्स के पर्सन का अब क्या कहना है लोगों से, अपने आसपास के इस कनेक्शन के मामले में, व्यूअर्स के मामले में। गाइड कीजिए यूनिवर्स बताइए।
Flowering and bottom of the deck यहाँ पर आया है going with the flow. Guide कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए व्यूअर्स के पर्सन का क्या कहना है इस कनेक्शन के मामले में अब लोगों से। रेस्ट एंड रेजुवनेट, क्या कहना है इस पर्सन का अब लोगों से अपने आसपास के। मूविंग ऑन, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या कहना है व्यूअर्स के पर्सन का। इमोशनल लॉस, अपने आसपास के लोगों से अब ये क्या कह रहे हैं इस कनेक्शन के मामले में यूनिवर्स। इमोशनल विड्रॉल, एक कार्ड और दीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या कहना है इनका अब इस कनेक्शन के लिए, व्यूअर्स के लिए। Authority and bottom of the deck है लव बिगिंस। तो मैं एक बार कार्ड एडजस्ट कर देती हूँ और उसके बाद हम रीडिंग करेंगे स्टार्ट। तो देखिए, सबसे पहले एनर्जीज डिस्कस करेंगे। ये उसी पर्सन की एनर्जीज होगी जिनसे आप डील कर रहे हैं या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हैं। जैसे मुझे यहाँ पर दिख रहा है टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि, जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि, कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि और एरीज, लियो एंड सजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि। नंबर फोर और फाइव यानी कि अप्रैल और मई मंथ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे कि ये नंबर या ये मंथ आपसे कैसे रिलेट कर रहा है। देखिए, ज़बरदस्ती आपको अपने आप से ये नंबर या फिर ये मंथ रिलेट नहीं कराना है। जैसे मैं बहुत टाइम से नोटिस कर रही हूँ कि कोई अपने सेक्टर का नाम कि भाई मेरे सेक्टर का नाम टू है, ऐसे आपको ये नंबर या ये मंथ रिलेट नहीं कराना है। आपको बेसिकली इस पर्सन के माध्यम से या आपका ये जो रिलेशनशिप है उसकी तरह से ये नंबर या ये मंथ रिलेट कराना है। ऐसे नहीं कराना है कि आपका मकान नंबर दो है, आपका सेक्टर नंबर पाँच है, ऐसे बिल्कुल भी वो नंबर आपसे रिलेट नहीं करते हैं। मैं आपसे यही बोलती हूँ कि ज़बरदस्ती कोई भी नंबर या ज़बरदस्ती आपको कोई भी मंथ रिलेट नहीं कराना है। आपको बेसिकली यहाँ पर ये देखना है कि यहाँ पर मैं सिचुएशन आपको जो बताती हूँ वो आपसे रिलेट करता है या नहीं करता है, तब वो बेसिकली आपके लिए रीडिंग है, आप उससे अपने आप को ज़्यादा कनेक्ट कर पाएंगे। ठीक है, तो ज़बरदस्ती कोई नंबर आप नहीं मिलाइएगा। स्टार्ट करते हैं रीडिंग कि इनका अब लोगों से आपके बारे में या आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है उसके बारे में क्या कहना है। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो मुझे यहाँ पर ये दिख रही है कि ये पर्सन ना काफ़ी ज़्यादा बातों को दिल में दबाकर बैठते हैं, यानी कि एक्सप्रेस नहीं करते हैं। बहुत सारी चीज़ें इनके मन में दबी रहती हैं, ये चीज़ें हैं। और इवन इस पर्सन के माथे पर शिकन भी नहीं देख सकते हो कि इनके मन में क्या चल रहा है। फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना, बोलना, लाइफ में क्या चल रहा है, दुख चल रहा है, तकलीफ़ चल रहा है, वो ये चीज़ें ना अपने मुँह से कम बोलते हैं, एक्सप्रेस कम करते हैं। इवन अगर जब भी आप लोगों के बीच में रिलेशनशिप भी था ना, तभी भी ये बहुत कम बोलते होंगे या अपने दिल की बातें बहुत कम एक्सप्रेस करते होंगे। कभी कभार मूड में आया तो इन्होंने अपनी बात आपसे बोल दी, तो इस तरह की पर्सनैलिटी आज इस पर्सन की दिख रही है। और इवन अभी की सिचुएशन तो यही दिख रही है कि ये अपने दिल की बातें जो भी इनके मन में चल रहा है वो किसी से एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं और इनके मन में सबसे ज़्यादा चल रहा है वो तूफ़ान। With this the thunderbolt card, एक ऐसा तूफ़ान जिसमें इन्हें समझ में आ रहा है कि इनकी ज़िंदगी पूरी तरह से उजड़ी पड़ी है या इनकी लाइफ पूरी तरह से स्टेबल नहीं है, इनकी लाइफ में बहुत सारे स्ट्रगल्स चल रहे हैं। तो ये डेफिनेटली अपने उस उन स्ट्रगल्स को किसी के सामने एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। रीज़न यहाँ पर ये है कि ये पर्सन ना काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट बनकर दिखाते हैं, यानी कि इनकी एक सोच है कि ऊपर से इंसान ज़रूर स्ट्रांग बने रहना चाहिए ताकि कोई उसे दबा ना सके, तो ताकि कोई उसे झुका ना सके। तो ये इनकी ये सोच है और इसी रीज़न की वजह से जो इनकी लाइफ में इस वक्त में परेशानियाँ, दिक्कतें या टावर मोमेंट चल रहा है, ये किसी से एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। ऊपर से ये यही दिखा रहे हैं ये बहुत स्ट्रांग है और ये जो भी इनकी लाइफ में चल रहा है वो बेसिकली इन्हीं का लिया हुआ डिसीज़न था या जैसा भी किस्मत में है इनकी, इन्होंने उसके साथ समझौता कर लिया, तो ये ऐसा बनकर दिखा रहे हैं। ठीक है, अब सवाल आता है कि फिर भी बाई चांस ये क्या कहना चाह रहे हैं। ये अपने मुंह से किसी से भी ज़्यादा कुछ आपके बारे में या अपने रिश्ते के बारे में नहीं बोल रहे हैं, लेकिन ये लोगों तक ऐसी ही इंडिकेशन दे रहे हैं कि ये आपके साथ इनका जो भी रिश्ता है उससे मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं। उस रिश्ते में इन्हें कहीं ना कहीं बहुत दुख मिला है, तकलीफ़ें मिली हैं, इमोशनली उस रिश्ते में इन्होंने बहुत कुछ पेन, तकलीफ़ें झेली हैं और इसी रीज़न की वजह से ये मूव ऑन करने में ज़्यादा अपना फोकस लगा रहे हैं। तो ये अपना बॉडी लैंग्वेज या अपना इसी तरह से प्रेजेंटेशन अपने आसपास के लोगों को, चाहे फैमिली मेम्बर हो, फ्रेंड्स हो, जिनको भी आप, जो भी आप लोगों के रिश्ते को जानते थे ना, तो उन्हें ये ऐसे ही एक्सप्रेस कर रहे हैं कि एक मूव ऑन के प्रोसेस पर हैं और ये निकलने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें ये ऐसा ही एक्सप्रेस कर रहे हैं कि ये पास्ट में जो भी आप लोगों के बीच में हुआ उन सब चीज़ों को वापस से अपनी लाइफ में नहीं लेकर आना चाह रहे। उन सब टॉक्सिसिटी को ये अपने दिल से, दिमाग से, अपने माइंड से ना क्लींस करना चाहते हैं और उसके लिए ये बहुत सारे सोर्सेस को इकट्ठा भी कर रहे हैं, यानी कि उसके लिए ये अलग-अलग चीज़ें करने की, अपना फोकस चेंज करने की कोशिश भी कर रहे हैं। ये लोगों तक अपनी ये प्रेजेंटेशन दे रहे हैं कि इनकी इस सिचुएशन की वजह से कहीं ना कहीं हेल्थ पर भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ा है और इसी रीज़न की वजह से ये बहुत ज़्यादा एक रेस्टिंग मोड पर हैं या बहुत ज़्यादा अपने आप को हील करने में, अपने आप पर काम करने के प्रोसेस पर है। तो ये अपनी ये प्रेजेंटेशन देते हैं कि ये इस वक्त में आपके बारे में सोचने की बजाय बस एक फ़्लो की तरह चल रहे हैं। आप आप भले अच्छे थे, प्यारे थे, इनकी केयर करते थे, इनके लिए सपोर्टिव थे, बहुत अच्छी नेचर थी, लेकिन इस रिश्ते में कहीं ना कहीं ये अब मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, ये ऐसा लोगों को बताते हैं, ऐसी ये प्रेजेंटेशन देते हैं, ठीक है। उसके अलग अगर बाय चांस लोग इनसे पूछते हैं आपके बारे में या इस कनेक्शन के बारे में, तो उसके बाद ये क्या बताते हैं? उसके बाद ये डेफिनेटली यही बताते हैं आपकी क्वालिटीज़ कि आप बहुत अच्छे इंसान हो, आपके साथ इन्होंने बहुत अच्छे पल जिए, बहुत अच्छा पास्ट था, लेकिन उस पास्ट में हर चीज़ें परफेक्ट नहीं थी। उस पास्ट में कहीं ना कहीं प्यार ज़रूर था लेकिन भरोसा नहीं रहा था। तो ये लोगों को ये बताते हैं कि जब भी ये कंपेयर करते हैं प्यार में और विश्वास में, तो इन्हें ऐसा ही फील होता है कि आप लोगों के रिश्ते में प्यार भले बहुत था लेकिन ट्रस्ट की कमी रह गई थी, जिस रीज़न की वजह से कहीं ना कहीं दोनों को अलग-अलग रास्तों पर चलना पड़ रहा है। ये ये भी बताते हैं कि हालांकि अभी भी डीप इनसाइड आप इनके दिल में रहते हो और वही थॉट इन्हें कहीं ना कहीं आपके साथ रीयूनियन में आने के लिए फोर्स भी करता है, आपके साथ एक नई शुरुआत करने के लिए इन्हें फोर्स भी करता है। ये ये भी बताते हैं, यानी कि ये बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि आप इनके दिल से निकल गए हो पूरी तरह से, अभी भी आपको ये दिन रात सोचते हैं, इंट्यूशनली आप ही इनके दिल और दिमाग में चलते हो। आपकी प्यारी प्यारी बातें, आपने जो इनकी लाइफ में खुशियाँ लाए थे या जो इन्हें अ, इनके साथ जो खुशी के पल जिए थे, तो वो सब इन्हें डेफिनेटली बहुत ज़्यादा याद आते हैं। लेकिन यहाँ पर डेफिनेटली आप लोगों के बीच में किसी तरह का ट्रस्ट इशू या किसी तरह की कोई गलत फहमियाँ आई हैं, जिस रीज़न की वजह से ये पर्सन ना जो अच्छे पल थे उन पर ज़्यादा फोकस करने की बजाय उन ट्रस्ट इश्यूज़ पे या उन गलत फहमियों पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो ये बताते नहीं हैं ये चीज़ें कि भाई मैं गलत फहमियों पर, ट्रस्ट इशू पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ या कर रही हूँ।
बट मुझे आप लोगों के बीच की सिचुएशन ये दिख रही है। फिर चाहे ये जो ट्रस्ट इशू किसी और ने ही क्रिएट क्यों ना कराओ, लेकिन वजह यहाँ पर ये दिख रही है। तो हालांकि ये प्रेजेंटेशन यही दे रहे हैं कि भाई ये मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। कोई बाई चांस आपके बारे में पूछ लेता है, इवन कोई फैमिली मेम्बर भी इनसे पूछ लेता है, तो ये यही बताते हैं कि ये आपका ही साथ चाहते हैं। इंट्यूशनली अभी भी आप इनके दिल में हो और ये अभी भी एक होप देखते हैं कि रीयूनियन हो जाए, इंटीग्रेशन हो जाए, लेकिन क्योंकि हालात ऐसे दिख रहे हैं, सामने जो दिख रहा है उन चीज़ों को जब ये देखते हैं ना, तो इन्हें मजबूरी में आकर मूव ऑन के प्रोसेस पर चलना भी पड़ रहा है। तो ये ऐसा बताते हैं, ठीक है, कि मतलब दिल में है लेकिन फिर भी ये चल रहे हैं एक मजबूरी की वजह से। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए व्यूअर्स के पर्सन क्या बताते हैं अपने आसपास के लोगों को मेरे व्यूअर्स के बारे में, कनेक्शन के बारे में यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। Two of pentacles, ace of swords, knight of pentacles, seven of cups, the devil, strength, knight of cups, king of swords, four of wands, eight of cups again आया है and bottom of the deck यहाँ पर आया है जस्टिस। नंबर एट मुझे डेफिनेटली आपके लिए बेहद ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिख रहा है, यानी कि आपका हो गया अगस्त मंथ। काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि जब ये आप लोगों के बीच में बातें हुई थी, जब ये मूव ऑन कर रहे थे या इन्होंने इस तरह का आपके सामने एक प्रस्ताव रखा कि आपसे दूर चले जाएंगे, तो वो अगस्त मंथ था, ठीक है, या फिर आठ महीने उसे ऑलरेडी हो गए हैं। लेकिन ये कुछ लोगों के केस में होगा, आपको ज़बरदस्ती इस चीज़ से अपने आप को रिलेट नहीं कराना है या इस चीज़ के लिए अपने ऊपर किसी भी तरह का प्रेशर आपको नहीं डालना है। सवाल पर आते हैं कि आखिर ये क्या कहते हैं। बेसिकली इनसे जब भी लोग, वैसे तो यहाँ पर हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये पर्सन किसी से आपके बारे में ज़्यादा डिस्कशन करते ही नहीं है with this knight of pentacles card. बस अपनी लाइफ को एक स्लो मूवमेंट पे चल रहे हैं, अपना फोकस अपने कैरियर पर लगाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा अपने आप को प्रैक्टिकल बनकर दिखा रहे हैं कि नॉर्मल है ये, हर किसी की लाइफ में इस तरह के मूवमेंट आते हैं, इस तरह के फेज़ आते हैं और इनकी भी लाइफ में इसी तरह का फेज़ आया है जिसे ये बहुत काम होकर, शांत होकर डील कर रहे हैं। तो ये ऐसी प्रेजेंटेशन डेफिनेटली देते हैं। बाई चांस अगर इनसे कोई आकर पूछ ही लेता है तो ये पर्सन बताते हैं कि ये अभी आपको लेकर श्योर नहीं है, ठीक है। With this seven of cups and two of pentacles card, ये अभी पूरी तरह से श्योर नहीं है कि इस रिश्ते में इन्हें चाहिए क्या, इस रिश्ते में इन्हें आपका साथ चाहिए या नहीं चाहिए। ये इस तरह के सोच आपके बारे में या इस कनेक्शन के बारे में बताते हैं। ये बताते हैं कि हालांकि इनकी इच्छा होती है आपसे बात करने की, चीज़ों को क्लियर करने की, लेकिन क्योंकि ये अभी खुद कंफ्यूज्ड हो रहे हैं उसी मामले में, इस रीज़न की वजह से ये अभी अपना फोकस उस क्लियरिटी में लेकर आने की बजाय इन्होंने अभी अपने आप को स्लो मोशन पे डाल रखा है। यानी कि ये इस वक्त में अपने आप को समय दे रहे हैं, ये ऐसा बताते हैं। ठीक है, आपके लिए ये डेफिनेटली यही बताते हैं कि देखो इस रिश्ते में कहीं ना कहीं एक दूसरे को आप लोग जाने अनजाने में कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे, एक दूसरे पर हावी होने की कोशिश कर रहे थे। चाहे आपने इन चीज़ों को रियलाइज़ करा हो या ना करा हो, लेकिन कहीं ना कहीं इस रिश्ते में यही हुआ कि आप दोनों का जो प्यार था ना वो बैलेंस होने की बजाय एक दूसरे को कम आंकने के ऊपर ज़्यादा फोकस होने लगा था एक वक्त पे। ठीक है, तो कहीं ना कहीं इस पर्सन को भी आपकी तरफ से ऐसा ही लगता था कि आप इन पर हावी होने की या कंट्रोल करने की ज़्यादा कोशिश कर रहे थे, और सेम आपको भी कहीं ना कहीं किसी पॉइंट पर यही लगता है कि ये मुझे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे या कर रही थी। तो इसी रीज़न की वजह से आपने भी अपने आप को स्लो मोशन पे डाला या अपने आप को एक वेटिंग मोड पर डाला। ठीक है, एनीवेज ये लोगों को यही बताते हैं कि अभी ये समय ले रहे हैं स्ट्रेंथ लेने की, इन्हें करना क्या है, इस रिश्ते में आगे बढ़ना है या नहीं बढ़ना है, और इसी रीज़न की वजह से ये स्लो मूव कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा सोच विचार में लगे हुए हैं, ये ऐसा बताते हैं। ठीक है, और ये ये भी बताते हैं कि कहीं ना कहीं अब इस रिश्ते में ना प्यार कम रह हो गया है, कहीं ना कहीं इस रिश्ते में भरोसा अब कम हो पा रहा है एक दूसरे पर, चाहे फिर ये हो या आप हो, दोनों ही एक दूसरे पर अब शायद भरोसा उस लेवल तक नहीं कर पाएंगे जितना कि पहले था। जब पहले ही नहीं था, फिर अब तो बहुत सारी गलत फहमियाँ हो गई हैं, बहुत चीज़ें ख़राब हो गई हैं, तो ओवरऑल भरोसा नहीं कर पाएंगे एक दूसरे पर, ये ऐसा बताते हैं। चाहे फिर आप ही इन पर ना कर पाओ या ये आप पर ना कर पाए। इनका तो हमें वैसे भी पता चला कि ये कहीं ना कहीं एक पॉइंट पर आकर भरोसा नहीं कर पा रहे हैं प्यार पर। बेसिकली मैं आप पे नहीं कह रही हूँ, प्यार पर भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, रिलेशनशिप में भरोसा नहीं कर पा रहे, इसीलिए ये कहीं ना कहीं अपने आप को वेटिंग मोड पर डाले हुए बैठे हैं। और ये यही बताते हैं कि इन्हें अभी समय चाहिए हिम्मत जुटाने की, अपने रिलेशनशिप में क्या इन्हें निर्णय लेना है उसे उसके मामले में क्लियरिटी लेकर आने की। उसके अलग ना ये लोगों से ऐसा भी बताते हैं कि अब ये चाहते हैं कि ये रिश्ता ठीक तो हो जाए, ये रिलेशनशिप ठीक तो हो जाए, चाहे आप मैरिड हो, अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए रीडिंग देख रहे हो, चाहे आप मैरिड पर्सन से ही क्यों ना डील कर रहे हो या आप मैरिज करना ही क्यों ना चाहते हो, लेकिन ये यही बताते हैं कि ये अब ये चाहते हैं कि अगर इस रिश्ते में अब आए ना तो एक फेयर जजमेंट हो, एक जस्टिस हो, बैलेंस हो। ऐसा ना हो कि सामने वाला दूसरे को ज़्यादा हावी करने की कोशिश कर रहा हो, क्योंकि इस रिश्ते में वही चीज़ें आने लगी थी। तो ये कहीं ना कहीं यही बताते हैं कि अब इन्हें इस रिश्ते में बैलेंस चाहिए, फेयर जजमेंट चाहिए, जो भी प्रॉब्लम्स आई हैं वो पहले क्लियर होनी चाहिए, उसी के बाद ये आगे मूव कर पाएंगे या इस रिश्ते के बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में ये सोच पाएंगे, ये ये बताते हैं लोगों को। और इसीलिए ये अपने आप के लिए भी इस वक्त में समय ले रहे हैं और आपको भी ये कहीं ना कहीं समय दे रहे हैं। तो ये ऐसा बताते हैं, मतलब ये अपने कन्फ्यूज़न को क्लियर करके बताते हैं, बहुत मैच्योरली चीज़ों को बताते हैं कि भाई मैं मैच्योरली अब इस रिलेशनशिप को देख रहा हूँ या देख रही हूँ कि इस रिलेशनशिप में अगर ऐसे ही चीज़ें चलती रही तो आगे शायद फिर और दिक्कत आएगी। तो वो चीज़ें अब की बार क्लियर नहीं हो जाती जब तक, तब तक ये वेटिंग मोड पर ही बैठे रहेंगे या अपने आप को समय देंगे, ऐसा बताते हैं, ठीक है। यानी कि डेफिनेटली ये बैलेंस करने के मोड पर यहाँ पर दिख रहे हैं, ये चीज़ें हैं, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं, फाइव कार्ड्स और निकालते हैं कि क्या बताते हैं लोगों से आपके इस रिश्ते के बारे में, इस कनेक्शन के बारे में। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। Completions, bitter sweet, victim, perception, prayer, bottom of the deck है गिल्ट। हम्म देखिए ये बात तो यहाँ पर पूरी तरह से तय है कि आप लोगों के बीच में जो चीज़ें हुई है ना, वो कहीं ना कहीं इस पर्सन ने ना अपने दिल पर ली हैं, कहीं ना कहीं इनका इस चीज़ से दिल टूटा है, जो भी आप लोगों के बीच में वजह हुई है अलग होने की, ट्रस्ट इशू, गलत फहमियाँ, एक दूसरे को कंट्रोल करना, जो भी वजह थी वो चीज़ें इस पर्सन को बेहद ज़्यादा परेशान डेफिनेटली करी हैं। देखिए ये लोगों से ऐसा बताते हैं कि इन्हें ना एक ऐसा रिश्ता अब नहीं चाहिए जो ऊपर ऊपर से मीठा हो और अंदर से एक दूसरे के दिल में रेस्पेक्ट ना हो, प्यार ना हो, भरोसा ना हो, ये ऐसा बताते हैं। या दोनों अंदर से एक दूसरे को ऐसा ना सोचे कि हम विक्टिम हैं, ठीक है। यानी कि ये बताना बताते हैं कि इन्हें अब ऐसा रिश्ता चाहिए, ऐसे रिश्ते में शुरुआत चाहिए जिसमें दोनों का नज़रिया जो अंदर से है वही ऊपर से हो। ये नहीं हो कि अंदर से आप लोग बहुत ज़्यादा कड़वे हो और ऊपर से एक दूसरे से मीठा बोल रहे हो, क्योंकि वो रिश्ता रिश्ता नहीं होता। और ये ये भी बताते हैं कि हालांकि ये जो चीज़ें अभी हुई हैं, आप लोग अलग हुए हो, ब्रेकअप हुआ है, जो भी चीज़ें हुई हैं वो चीज़ें इन्हें भी बहुत परेशान कर रही हैं। उसके मामले में इन्हें भी कहीं ना कहीं किसी पॉइंट पर गिल्ट भी फील होता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, अलग नहीं होना चाहिए था, चीज़ों को मैच्योरली डील करना चाहिए था। तो ये ये भी बताते हैं, ये बताते हैं कि हाँ मुझे अभी भी रीयूनियन चाहिए, और क्योंकि ये आपकी कमी बहुत महसूस करते हैं और इन्हें आपका साथ डेफिनेटली चाहिए, लेकिन अब ऐसा साथ नहीं चाहिए कि हम ऊपर ऊपर से मीठा बोल रहे हैं और अंदर से एक दूसरे को विक्टिम मान रहे हैं, अपने आप को विक्टिम मान रहे हैं या अंदर से हम एक दूसरे के लिए जहर घोल रहे हैं। तो ये ये बताते हैं, ठीक है। और ये ये भी बताते हैं कि कहीं ना कहीं ये इस चीज़ को लेकर प्रेयर भी करते हैं कि हाँ आप दोनों का रिश्ता जुड़ जाए, इस रिश्ते में बैलेंस आ जाए या इस रिश्ते में जो जजमेंट आए, जस्टिस आए, न्याय आए, वो फेयर होना चाहिए। तो ये ये बताते हैं, ठीक है। तो कुछ पॉइंट पर अपना गिल्ट भी बताते हैं कि हाँ ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये सब चीज़ें गलत हुई हैं। रीयूनियन के लिए डेफिनेटली बताते हैं कि इन्हें आपका साथ चाहिए, लेकिन अब ऊपर ऊपर से नहीं चाहिए। तो कुछ मेजर आप लोगों के बीच में हुआ है जो शायद उस वक्त जब हो रहा था तो आप दोनों ने ही किसी पॉइंट पर इमेच्योरिटी दिखाई, लेकिन ये पर्सन अब लोगों के सामने काफ़ी मैच्योरली ही अपने आप को दिखा रहे हैं। ये बात यहाँ पर पूरी तरह से तय हो रही है। अपना कन्फ्यूज़न भी बताते हैं और ये इस रिश्ते से आपसे क्या चाहते हैं ये ये भी बताते हैं। वैसे तो इन्होंने अपने आप को चुप ही कर रखा है, ये चीज़ें भी यहाँ पर क्लियर हुई हैं। चलिए पहले मूनोलॉजी से देखते हैं कि मूनोलॉजी से क्या बताया जा रहा है इस रिश्ते के बारे में। गाइड कीजिए यूनिवर्स और divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए, बताइए इस रिश्ते में क्या होना है आगे। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। Surrender to the divine, the energy is gaining momentum, you and your loved one are safe. एक कार्ड और देख लेते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। A time to give rather than take. Bottom of the deck है एक न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस। तो देखिए बेसिकली यहाँ पर ये बोला जा रहा है, सबसे पहले तो आप दोनों ने ही जैसे कहीं ना कहीं अपने आप को सरेंडर कर रखा है, जो भी अभी रिश्ते में चीज़ें चल रही हैं उस मामले में। आपसे ये बोला जा रहा है कि देखो इस रिश्ते का एक मुकाम तो अल्टीमेटली होगा, आर या पार तो डेफिनेटली होना ही है इस रिश्ते में, क्योंकि अभी तो आपका रिश्ता बिल्कुल वेटिंग मोड पर पड़ा हुआ है। दोनों ही कहीं ना कहीं एक पॉइंट पर कंफ्यूज्ड हो एक दूसरे को लेकर। देखो मुझे बेसिकली ये दिख रहा है कि किसी पॉइंट पर चाहे आपके पर्सन हो या आप हो, आप दोनों वेट कर रहे हो कि कब अगला झुके, ठीक है, चाहे ये हो या आप हो किसी पॉइंट पर। और रीज़न यहाँ पर ये है कि दोनों ही एक दूसरे को कंट्रोल करना चाह रहे थे with this the devil card. आप इस चीज़ को मानो या ना मानो, लेकिन एक पॉइंट पर आपके भी मन में यही है कि अगला आकर मुझसे बात करे, और उनके मन में भी यही है, चाहे फिर दोनों अलग रहने की वजह से कितना ही परेशान क्यों ना हो रहे हो या दोनों के बीच में जो भी हालात हुए थे उससे कितना ही गिल्टी क्यों ना फील कर रहे हो, फिर भी यहाँ पर ये चीज़ें मैं नोटिस कर पा रही हूँ। आपसे ये बोला जा रहा है कि जो भी चीज़ें चल रही हैं ना, वो उसमें आप और आपके जो भी पार्टनर है उन दोनों के बीच का जो भी प्यार है, आप दोनों के बीच का जो भी प्यार है वो पूरी तरह से महफूज रहेगा और है भी अभी तक महफूज। यानी कि इस पर्सन के दिल में अभी भी आपके लिए प्यार है, फीलिंग्स हैं, जज्बात अभी भी बाकी हैं। उसके अलग ये भी बोला जा रहा है कि कहीं ना कहीं ज़रूर आप दोनों को एक दूसरे की इम्पोर्टेंस समझाने के लिए समय दिया जा रहा है यूनिवर्स के माध्यम से, a time to give rather than take. तो ये समय है देने का, क्या एक दूसरे को समय देने का, एक दूसरे को अपनी वैल्यू समझाने का, आपको इस पर्सन की वैल्यू समझ में आए और इन्हें आपकी वैल्यू समझ में आए। तो ये समय ऐसा है आप लोगों के बीच में कि जिसमें आप दोनों को समझाया जा रहा है अलग रहकर, जो आप साथ में रहकर नहीं कर पा रहे थे, साथ में रहकर तो अलग ही यहाँ पर हिस्ट्री आप लोगों की चली है। तो आपसे बोला जा रहा है दोनों महफूज हो, दोनों के बीच का प्यार महफूज है और ये जो भी आप लोगों का प्यार है ये एक मुकाम ज़रूर हासिल करेगा। वो मुकाम है कि आप लोगों के रिश्ते की यहाँ नई साइकिल डेफिनेटली स्टार्ट होगी। और जो ये कहते हैं ना लोगों से कि बैलेंस होना चाहिए, न्याय होना चाहिए, वही बैलेंस इस रिश्ते में होगा, ये भी यहाँ पे बोला जा रहा है, ठीक है। वो फेयर जजमेंट ही होगा। बस अभी के लिए कुछ समय के लिए अपने आप पर काम कीजिए, अपने आप को पूरी तरह से अपने गॉड को, यूनिवर्स को सरेंडर कर दीजिएगा, ऐसा यहाँ पर आपसे बोला जा रहा है, ठीक है। तो I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। इस रीडिंग के माध्यम से आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिली हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आती है, आपको किसी तरह की कोई क्लियरिटी मिलती है तो प्लीज़ बताइएगा ज़रूर, और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स आप लोगों के लिए लेकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.